हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। This is Abdullah AJ and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा टॉपिक जो एक फ़ोटोग्राफ़र के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है और काफ़ी उसको हेल्प करता है उसकी पिक्चर्स को बेटर करने के लिए, उसकी पिक्चर्स को इम्पैक्टफुल बनाने के लिए और उसकी पिक्चर को अमेजिंग बनाने के लिए। composition को समझने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना है कि एक composition होती क्या है। जिस तरह एक सिंगर की composition होती है कि वो कुछ म्यूज़िक्स लेकर एक composition को क्रिएट करता है, इसी तरह एक फ़ोटोग्राफ़र कुछ कॉम्पोजिशंस को लेकर, कुछ अपने आइडियाज़ को लेकर एक फ्रेम क्रिएट करता है। वो फ्रेम उस आइडिया को डिफ़ाइन कर रहा होता है, उस पिक्चर की स्टोरी डिफ़ाइन कर रहा होता है। तो ये काफ़ी डिफरेंट प्रोसेस होता है एक आम फोटोग्राफ़र और एक स्टोरी टेलर फोटोग्राफ़र में। और स्टोरी टेलर मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो भी प्रोफेशनल फोटोग्राफ़र होता है उसकी इमेज के अंदर एक स्टोरी छुपी हुई होती है, एक साइन होता है, एक सिंबल होता है, एक कोई मैसेज होता है। सबसे पहले बात करेंगे हम कॉम्पोजिशंस की टाइप्स के बारे में। बहुत सारी कॉम्पोजिशंस हैं पूरी दुनिया में, लेकिन सबसे बेसिक composition जो है, जो मेजॉरिटी ऑफ फोटोग्राफ़र इस्तेमाल करते हैं, वो composition आपकी फाइव हैं। Rule of third, centre composition, leading lines, golden ratio, focal length. Now सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले composition हमारी होती है rule of third. Rule of third कुछ लोगों ने नाम सुना हुआ होगा, लेकिन अगर जिन लोगों ने नाम नहीं सुना हुआ तो उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सिंपल रूल है। आपने करना है क्या है, आपने इन जॉइंट्स को मिलाना है। जहाँ आपके सारे जॉइंट्स मिलेंगे और अगर आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पर होगा तो ये रूल ऑफ थर्ड में आएगा। अगर आप रूल ऑफ थर्ड पे पिक्चर क्लिक करके देखें तो आपको काफ़ी डिफरेंस नज़र आएगा अपनी एक नॉर्मल पिक्चर पे और एक इस रूल पे क्लिक करी हुई पिक्चर पे। तो सबसे पहले आपने करना है क्या है, इस ग्रिड को समझना है। रूल ऑफ थर्ड का मकसद ये होता है कि आपकी फ्रेम का तीसरा हिस्सा, वो वर्टिकल भी हो सकता है, वो हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है, तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है। आपने अपने फ्रेम को सिलेक्ट करना है, अपने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, अपने फोरग्राउंड बैकग्राउंड को एडजस्ट करना है और एक अमेजिंग सी composition क्रिएट करनी है। और कुछ फोटोग्राफर जो चीज़ों को देखते हैं तो इस ग्रिड को यूज़ करके उनको, उनका माइंड इस तरह से काम करने लगता है कि वो विदाउट कैमरा भी चीज़ों को रूल ऑफ थर्ड में देख रहे होते हैं और उनके जहन में एक फ्रेम बनना शुरू हो जाता है। तो एक अच्छे फोटोग्राफर की पहचान यही होती है कि उसका फ्रेम एक स्टोरी टेल करे, एक स्टोरी को डिफ़ाइन करे और वो कुछ मैसेज कन्वे कर सके। एक इमेज एक स्टोरी की तरह लगनी चाहिए। नाउ सेकंड composition हमारी है सेंटर composition. सेंटर composition काफ़ी लोग आम तौर पर भी यूज़ कर रहे होते हैं और काफ़ी लोग इसको अपनी पिक्चर्स के अंदर अप्लाई करते हैं। हमको पता भी नहीं होता कि हम सेंटर composition अप्लाई कर रहे हैं, जबकि अगर आप इस पिक्चर को देखें तो ये सेंटर composition पे ली गई है और सेंटर composition काफ़ी बोरिंग टाइप होती है, लेकिन कुछ जगहों पे इसका काफ़ी इम्पैक्ट होता है। अगर आप ये दूसरी पिक्चर देखें तो ये सेंटर composition है। सेंटर composition को यूज़ करने के लिए आपको काफ़ी अपने माइंड के अंदर चीज़ें क्लियर करनी होंगी कि जब भी आप अपने ऑब्जेक्ट को सेंटर में रखेंगे, आपका साइड और आपका राइट साइड, आपका लेफ़्ट साइड बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए, आपका टॉप एंड आपका बॉटम बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए, वरना वो सेंटर composition नहीं कहलाएगी। और सेंटर composition के काफ़ी इफ़ेक्टिव रिजल्ट्स आते हैं अगर आप इसको सही तरह से यूज़ करें। लेकिन अगर हम अगर अपनी आम ज़िंदगी में देखें तो हम बहुत सारी पिक्चर्स जो क्लिक कर रहे होते हैं वो सेंटर composition में ही होती हैं और ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है कि हम ये composition भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उनको ये पता होना चाहिए कि हम कौन सी composition इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि वो अपनी पिक्चर्स को बेटर बना सकें। नाउ नंबर थ्री हमारी आती है लीडिंग लाइंस। आपको इसके नाम से ही पता लग रहा होगा कि ये लाइंस से रिलेट है, तो ये लाइंस का कुछ ऐसा गेम बनाती है, कुछ ऐसी फील बनाती है कि देखने वाला मजबूर हो जाता है उस पिक्चर को दोबारा देखने पे, क्योंकि लाइंस जब ट्रैवल करती हैं आपके ऑब्जेक्ट तक, अगर आपका फ्रेम लाइंस पे ट्रैवल करके आपके ऑब्जेक्ट तक जाए, आपको एक डायरेक्शन दे, तो आपको जाहिर सी बात है उस पिक्चर में काफ़ी इम्पैक्ट नज़र आएगा, काफ़ी डायनेमिक पिक्चर होगी, काफ़ी अमेजिंग लुक्स दे रही होगी, क्योंकि वो आपको डायरेक्शन में लेकर जा रही है अपने ऑब्जेक्ट तक, आपको गाइड कर रही है कि मेरा ऑब्जेक्ट यहाँ है। और जो लोग आर्किटेक्चर photography करते हैं उनके लिए composition काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनकी जितनी भी कॉम्पोजिशंस होती हैं वो लाइंस पे ट्रैवल कर रही होती हैं और उनमें काफ़ी एक सिमेट्रिक बैलेंस पाया जाता है, उन पिक्चर्स में काफ़ी इम्पैक्ट पाया जाता है, काफ़ी अमेजिंग कॉम्पोजिशंस होती हैं। तो मुझे अपनी ज़ाती तौर पर ये composition बहुत पसंद है और मैं इसको काफ़ी फॉलो करता हूँ। नाउ नंबर फोर आता है हमारा golden ratio. golden ratio में जितनी भी हमारी नेचुरल चीज़ें हैं वो golden ratio पे बनी हुई हैं। ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। हमारी जो भी नेचुरल चीज़ें हैं, फ्लावर्स और ट्रीज, यहाँ तक कि ह्यूमन बॉडी, ये भी golden ratio पर बनी हुई है। मुझे जहाँ तक लगता है कि rule of third भी कहीं ना कहीं इस पर काम कर रहा होता है golden ratio पर। कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि हमारी ह्यूमन आई जो होती है वो भी golden ratio में देखती है। जब हम golden ratio को देखते हैं तो हमें काफ़ी अच्छी फील आती है। हर चीज़ golden ratio के ऊपर ही बनी है। अगर आप किसी भी चीज़ को रख कर उसको डिवाइड करें तो वो golden ratio में ही मिलेगी। जो लोग ये यूज़ करेंगे उनको काफ़ी मज़ा आएगा, उनको काफ़ी हेल्प होगी अपनी एंगल्स को, अपनी कॉम्पोजिशंस को सेट करने में। नंबर फाइव हमारी आती है फोकल लेंथ। जी हाँ, अब आप लोग बोलेंगे कि फोकल लेंथ से composition का क्या ताल्लुक, तो मैं आपको यहाँ बताता चलूँ कि जब आप टेलीफोटो लेंस लगाते हैं तो आपका बैकग्राउंड काफ़ी क्लोज हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी composition टाइट हो जाती है, जिसकी वजह से आपकी composition का बैकग्राउंड क्लोज हो जाता है। और जब आप वाइड लेंस लगाते हैं तो आपकी composition जो होती है वो लूज़ हो जाती है। तो फोकल लेंथ को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फोकल लेंथ आपकी composition को डिसाइड करती है कि आपकी composition को टाइट करना है या आपकी composition को लूज़ करना है। और अगर आप टेलीफोटो लेंस यूज़ कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी composition का जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी दूर नज़र आए। तो composition का फोकल लेंथ से बहुत ताल्लुक है। अगर आप ये इमेज देखें तो आपको वाज़ेह फ़र्क पता चलेगा कि ये इमेज वाइड है, लेकिन इसका जो composition है वो काफ़ी डिफरेंट है। लेकिन अगर मैं इसको टाइट इमेज करता हूँ तो इसकी composition चेंज हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो उन लोगों को शेयर कीजिए जो photography में इंटरेस्टेड हैं, photography करना चाहते हैं या photography कुछ भी सीखना चाहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको शेयर कीजिए।